Appendix की समस्या काफ़ी तेज़ी से फैल रही है। इस बीमारी पर किए अध्ययनों के अनुसार भारत में पिछले कुछ सालों में इस पेट की बीमारी के बहुत से मामले देखने को मिले हैं। इसके अलावा यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि पेट की बीमारी मुख्य रूप से 31 से 40 वर्ष के लोग ही ग्रस्त हैं। ये आंकड़े सच में काफ़ी चौंकाने वाले हैं और इनसे इस बात की भी पुष्टि होती है कि लोगों में appendix की जानकारी कितनी कम है। अतः लोगों को इस बीमारी के प्रति जागरूक करें ताकि वे इसके प्रति सतर्क रह सकें और अपना इलाज सही तरीके से करा सके। इस दृष्टि से आपको इस वीडियो को अंत तक देखना चाहिए, क्योंकि इसमें appendix से संबंधित आवश्यक जानकारी देने की कोशिश की है। क्या है appendix? Appendix या अपेंडिसाइटिस से तात्पर्य ऐसी स्थिति से है जब किसी व्यक्ति की appendix ग्रंथि में सूजन हो जाती है। Appendix एक छोटी एवं पतली ट्यूब होती है जिसकी लंबाई 5 से 10 सेंटीमीटर और यह बड़ी आंत से जुड़ी हुई होती है। यह बीमारी मुख्य रूप से पेट के खराब होने की वजह से होती है, जिसका इलाज आरंभिक स्तर में ही संभव है। Appendix की शुरुआत पेट के मध्य हिस्से में दर्द की वजह से होती है और यह दर्द कुछ समय के बाद शरीर के अन्य अंगों में भी फैल सकता है। Appendix के लक्षण क्या हैं? किसी भी अन्य बीमारी की तरह appendix के भी कुछ लक्षण होते हैं जो appendix की शुरुआत का संकेत देते हैं। अतः यदि किसी व्यक्ति को ये पांच लक्षण नजर आए तो उसे तुरंत सतर्क हो जाना चाहिए और उसका इलाज शुरू करा देना चाहिए। पेट के निचले हिस्से में अचानक से दर्द होना, यह appendix की समस्या में व्यक्ति के पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। इस दर्द के अचानक से होने के कारण व्यक्ति इसके प्रति सतर्क नहीं रह पाता, लेकिन इस पेट के दर्द को सामान्य दर्द निवारक दवाई के सेवन से कम किया जा सकता है। कब्ज का होना, यदि किसी व्यक्ति को कब्ज की शिकायत है तो उसे अपने पेट की जांच तुरंत करानी चाहिए, क्योंकि यह appendix का लक्षण हो सकता है। पेट पर सूजन का होना, कई बार appendix होने पर व्यक्ति के पेट पर सूजन हो जाती है, हालांकि इसे सिकाई के द्वारा ठीक किया जा सकता है।
लेकिन किसी भी कदम को डॉक्टर की सलाह के बाद ही उठाना चाहिए। भूख न लगना। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हर बार यही शिकायत करते हैं कि उन्हें कुछ खाने का मन नहीं लगता। ऐसे लोगों को अपने स्वास्थ्य की जांच जरूर करानी चाहिए, क्योंकि भूख न लगना appendix का कारण बन सकता है। मूत्र करते समय दर्द। appendix का अन्य लक्षण मूत्र करते समय दर्द का होना भी है। आमतौर पर इसे मूत्र मार्ग संक्रमण न समझे, क्योंकि ऐसा appendix की वजह से भी हो सकता है। appendix होने के कारण क्या हैं? appendix मुख्य कई वजह से हो सकती है, जिनमें से कुछ इस प्रकार हैं। अपौष्टिक भोजन करना। appendix से मुख्य रूप से वे लोग पीड़ित हैं जो अपौष्टिक भोजन करते हैं। अतः सभी लोगों को अपने खान पान का विशेष ध्यान रखना चाहिए और पेट दर्द को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह गंभीर रूप भी ले सकता है। शरीर में संक्रमण का होना। appendix की बीमारी कई बार शरीर में संक्रमण होने की वजह से भी हो सकती है। इसी कारण व्यक्ति को मेडिकल सहायता लेनी चाहिए और डॉक्टर की सलाह अनुसार ही कार्य करना चाहिए। appendix ग्रंथि में ब्लॉकेज का होना। appendix ग्रंथि में ब्लॉकेज होने पर appendix की बीमारी हो सकती है। ऐसी स्थिति में मेडिकल की सहायता की जरूरत पड़ सकती है। गहरे जख्म होना। कई बार appendix चोट लगने की वजह से भी हो सकती है। अक्सर किसी व्यक्ति को अंदरूनी चोट लग जाती है, जिसका पता उसे लंबे समय तक नहीं चल पाता है। इस स्थिति का परिणाम appendix हो सकती है। ट्यूमर का होना। इस appendix की संभावना उस व्यक्ति में अधिक रहती है जो किसी तरह के ट्यूमर से पीड़ित होता हो। अतः ट्यूमर के इलाज से appendix की संभावना को कम करें। appendix का इलाज कैसे किया जा सकता है, यह सवाल हर व्यक्ति के लिए मायने रखता है जो appendix से पीड़ित होता है, चूँकि उसे इसकी वजह से काफ़ी सारी परेशानियों से जूझना पड़ता है। इसीलिए बेहतर यही है कि इसका इलाज जल्द से जल्द कराएं। ऐसे लोगों को यह जानकर खुशी होगी कि वे इन पांच तरीकों को अपनाकर appendix से निजात पा सकते हैं। ब्लड टेस्ट कराना। यह appendix का इलाज करने का सामान्य तरीका है, जिसके माध्यम से appendix से पीड़ित व्यक्ति के शरीर में इसकी स्थिति का पता लगाया जाता है। यूरिन टेस्ट कराना। ब्लड टेस्ट करने के अलावा appendix का इलाज करने के लिए डॉक्टर यूरिन टेस्ट को भी करते हैं। यूरिन टेस्ट के द्वारा इस बीमारी की वजह से यूरिन में आए बदलाव और इसके इलाज के तरीकों का पता लगाते हैं। हेल्दी डाइट को अपनाना। जैसा कि ऊपर स्पष्ट किया गया है कि यह बीमारी अपौष्टिक भोजन की वजह से भी होती है, अतः इसके लिए हेल्दी डाइट को भी अप एंटीबायोटिक दवाई लेना। appendix की बीमारी बैक्टीरिया या वायरस के कारण भी हो सकती है।
इसी कारण इसके इलाज में एंटीबायोटिक दवाई को लेना भी बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। Appendix सर्जरी। जब appendix से पीड़ित व्यक्ति को किसी भी तरीके से आराम नहीं मिलता है, तब डॉक्टर उसे सर्जरी करने की सलाह देते हैं। इस स्थिति में एपेंडेक्टमी सर्जरी को किया जाता है, जिसमें appendix को मेडिकल तरीके से हटाया जाता है। एपेंडेक्टमी सर्जरी के जोखिम क्या हो सकते हैं? निश्चित रूप से एपेंडेक्टमी सर्जरी लाभकारी प्रक्रिया है, जिसके माध्यम से appendix का सफल इलाज किया जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद किसी भी अन्य प्रक्रिया की भांति इस सर्जरी के भी जोखिम होते हैं, जिसकी जानकारी महत्वपूर्ण है। यदि किसी व्यक्ति ने हाल ही में एपेंडेक्टमी सर्जरी को कराया है या फिर भविष्य में एपेंडेक्टमी सर्जरी को कराने की योजना कर रहा है तो उसे निम्नलिखित जोखिमों का सामना करना पड़ सकता है। रक्त स्राव का होना। Appendix सर्जरी के बाद कुछ हद तक रक्त स्राव का होना सामान्य चीज़ है, लेकिन कई बार यह अधिक मात्रा में हो सकता है, जो गंभीर स्थिति का कारण बन सकता है। हालाँकि इस स्थिति को कुछ सावधानियों को बरत कर कम किया जा सकता है, लेकिन फिर भी सभी लोगों को यह कोशिश करनी चाहिए कि उन्हें इस स्थिति से गुजरना न पड़े। घाव का होना। एपेंडेक्टमी सर्जरी के बाद कुछ लोगों के शरीर में गहरे घाव हो सकते हैं, उन्हें ऐसी स्थिति में मेडिकल सहायता की ज़रूरत पड़ सकती है। पेट का संक्रमण का होना। अक्सर ऐसा देखा गया है कि इस सर्जरी के बाद कुछ लोगों के पेट में संक्रमण हो जाता है। हालाँकि इस स्थिति को चिकित्सा सहायता के द्वारा कम किया जा सकता है। पेट पर लाल धब्बों का पड़ना। यदि किसी व्यक्ति ने हाल ही appendix सर्जरी को कराया है तो इस सर्जरी के बाद उसके पेट पर लाल धब्बे हो सकते हैं। इस अवस्था में डॉक्टर उस व्यक्ति को क्रीम लगाने को देते हैं, जिसके माध्यम से ये धब्बे ठीक हो सकते हैं। पेट दर्द होना। Appendix सर्जरी को कराने के बाद कुछ लोगों को पेट दर्द हो सकता है। इस समस्या को पेट की दवाई के द्वारा ठीक किया जा सकता। Appendix की रोकथाम कैसे की जाती है? यकीनन रूप से appendix की बीमारी अधिकांश लोगों में देखने को मिल रही है और उन्हें इसकी वजह से कई सारे जोखिमों का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन इन सब के बावजूद राहत की बात है कि किसी भी अन्य बीमारी की तरह appendix की भी रोकथाम संभव है। यदि कोई व्यक्ति इन पांच तरीकों को अपनाए तो वह appendix की रोकथाम कर सकता है। उच्च फाइबर युक्त भोजन करना, ऐसा माना जाता है कि भोजन का हमारे सेहत पर सीधा असर पड़ता है। यह बात appendix के संदर्भ में सही प्रतीत होती है, क्योंकि यह अनहेल्दी भोजन का सेवन की वजह से भी होता है। अतः यदि कोई व्यक्ति हेल्दी भोजन, विशेषकर फाइबर युक्त का सेवन करता है तो वह appendix की संभावना को काफ़ी हद तक कम कर सकता है। व्यायाम करना, किसी भी अन्य बीमारी की तरह appendix के इलाज भी व्यायाम करना बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। व्यायाम के द्वारा व्यक्ति की मांसपेशियाँ मजबूत होती है और इसके साथ में यह रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। अत्यधिक तनाव न लेना, तनाव भी कई सारी बीमारियों का कारण हो सकता है, ऐसा appendix के मामले में भी होता है। कई बार ऐसा पाया गया है कि यह बीमारी अधिकांश ऐसे लोगों को होती है जो अत्यधिक तनाव लेते हैं। इस प्रकार सभी लोगों को तनाव प्रबंधन करना चाहिए ताकि वे शारीरिक के साथ साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ रह सके। सप्लीमेंट लेना, यदि किसी व्यक्ति के लिए व्यायाम करना संभव नहीं है तो वह सप्लीमेंट भी ले सकता है। ये सप्लीमेंट उसके शरीर को आवश्यक ऊर्जा प्रदान करते हैं, जिससे वह किसी भी बीमारी से जल्दी ठीक हो सकता है। लेकिन इस बात का ध्यान सभी लोगों को रखना चाहिए कि वे किसी भी सप्लीमेंट का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, ताकि इनका उनकी सेहत पर कोई दुष्प्रभाव न पड़े। नियमित रूप से हेल्थ चेकअप कराना यह सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, जिसका पालन सभी लोगों को करना चाहिए। हर व्यक्ति को अपने स्वास्थ्य की जांच नियमित समय पर करानी चाहिए ताकि इस बात की पुष्टि हो सके कि वह पूरी तरह से स्वस्थ है। जैसा कि हम सभी यह जानते हैं कि वर्तमान समय में स्वास्थ्य संबंधी कई सारी समस्याएं फैल रही है, जिनसे कई सारे लोग पीड़ित रहते हैं। इनमें appendix भी शामिल है। पहले के ज़माने में इस समस्या को एक लाइलाज बीमारी समझा जाता था और इसी कारण लोग इसका सही तरीके से इलाज नहीं करा पाते थे। लेकिन अब यह स्थिति बदल चुकी है और इसका इलाज अपेंडेक्टमी सर्जरी के माध्यम से संभव हो चुका है। क्योंकि लोगों में अपेंडेक्टमी सर्जरी को लेकर जागरूकता की कमी है, इसी कारण इसके मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। धन्यवाद। जय हिंद।